सोनभद्र के ओबरा में वृहद योग महोत्सव का आयोजन किया गया। धन्वन्तरि पतंज्जलि योग संस्थान की ओर से किए गए इस आयोजन में दूसरे प्रदेशों और जनपदों से बड़ी संख्या में लोगों ने भाग लिया। इस महोत्सव में छात्र छात्राओं को विभिन्न योग मुद्राओं का योग प्रशिक्षण भी दिया गया। कई कलाकृतियों के माध्यम से उन्हें योग से जुड़ने का संदेश भी दिया गया। इस अवसर पर प्राविधिक शिक्षा मंत्री आशीष पटेल ने कहा कि इस तरह के आयोजनों से नई पीढ़ी को लाभ होता है। इस अवसर पर उन्होंने विपक्षी गठबंधन को मिनी यू पी ए की संज्ञा दी, जिससे जनता अच्छी तरह जानती है। आयोजक ने योग को देश और दुनिया में प्रचारित प्रसारित करने के लिए प्रधानमंत्री को धन्यवाद दिया और उनके संकल्प को पूरा करने पर प्रतिबद्धता जताई।
सोनभद्र योग महोत्सव आयोजित करके आयोजकों ने एक योग के प्रति और विशेषकर छोटे बच्चों में जो जागरूकता फैलाने का काम किया, मैं उसके लिए आयोजकों को ढेर सारी बधाई देता हूं। सोनभद्र उत्तर प्रदेश का पहला ऐसा इंस्टीट्यूट हुआ है, राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज सोनभद्र, जिसमें माइनिंग इंजीनियरिंग का कोर्स हमने प्रारंभ कर दिया है। और हमारी सरकार जो कहती है उसे करती है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से आवास, शौचालय और लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के आमूलचूल परिवर्तन के कार्य किए हैं, आप कितना भी गठबंधन कर लीजिए, आपके लिए कुछ बचा नहीं है।
करीब लगभग दो हज़ार से ऊपर प्रतिभागियों ने प्रतिभाग किया। हमारी संस्थान का मूल उद्देश्य है कि यहाँ के जो आदिवासी या अन्य सभी समाज के बच्चे हैं जो योग के प्रति जागरूक होकर के योग को अपनाएं और योग में जी करके अपने आप को स्वस्थ कर सके, क्योंकि प्रधानमंत्री जी के सपनों के उद्देश्य तभी साकार हो सकता है जब हमारे देश का दबे कुचले आदिवासी और सभी वर्ग के लोग योग करके निरोगी काया जीवन जीवन जी सके।